आज के विडियो में हम बात करेंगे कि कैसे आप saunf का wholesale का बिज़नेस शुरू कर सकते हो। अगर आप saunf का wholesale का बिज़नेस शुरू करना चाहते हो तो सस्ती से सस्ती माल आप कहाँ से खरीद सकते हो, इसी के साथ मैं आपको बताऊंगा यह बिज़नेस अगर आप करते हो तो आपको कितना इन्वेस्टमेंट करना पड़ता है, प्रॉफिट मार्जिन क्या होता है, कब आपको खरीदना चाहिए, आपके कस्टमर कौन होंगे और इस बिज़नेस में आप ज़्यादा मुनाफा कैसे कमा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। देखिए, saunf का जो बिज़नेस है वो चार पांच तरीके से अमूमन किया जाता है। पहला जो कॉमन तरीका होता है वो होता है छोटी पैकिंग करके। छोटी पैकिंग का मतलब ये हो गया कि पाँच रुपए की, दस रुपए की saunf की छोटी छोटी पैकिंग की जाती है। saunf सौ रुपये, एक सौ बीस रुपये, एक सौ चालीस रुपये या किसी भी भाव खरीद के आप लाते हैं और उसे आप छोटी छोटी पैकिंग में सेल करते हैं। क्योंकि आप जानते हैं कि हमारे भारत देश में काफ़ी जो जनसंख्या है वो मध्यम वर्ग या नीचे के वर्ग में शामिल होती है और हम लोग जो है वो छोटी पैकिंग को ज़्यादा प्रीफर करते हैं और वो सूटेबल भी होती है। छोटी पैकिंग अगर आप करते हैं तो ये ध्यान रखिएगा कि 50 माइक्रोन से ऊपर का ही पॉलीथीन यूज़ कीजिएगा, क्योंकि सरकार ने इसके नीचे के पॉलीथीन को अलाउ नहीं कर रखा है। अब दूसरा जो तरीका होता है वो होता है होलसेल बिज़नेस शुरू कर। होलसेल बिज़नेस क्या हो गया, जो आपके आसपास के मार्केट हैं उसके अंदर जो रिटेलर बैठे हैं उनको अगर आप saunf प्रोवाइड करते हो तो वो होलसेल बिज़नेस आपका हो गया, उनको हो गया। या फिर जो होटल वाले हैं, रेस्टोरेंट वाले हैं, वो भी saunf को बहुत ज़्यादा कंज्यूम करते हैं, तो आप बल्क क्वांटिटी में उनको भी प्रोवाइड कर सकते हैं। जो तीसरा तरीका होता है वो होता है माउथ फ्रेशनर एवं कंपनियों को सप्लाई करना। माउथ फ्रेशनर क्या हो गया कि कुछ कुछ ऐसी पुड़िया वगैरह होती है या माउथ फ्रेशनर होते हैं, जो कंपनियां होती है वो माउथ फ्रेशनर बनाती है, उनको अगर आप saunf प्रोवाइड करते हैं, लेकिन अगर आपको उनको saunf प्रोवाइड करनी है तो विन विन की सिचुएशन होनी चाहिए, मतलब आपका भी कमाई होना चाहिए और उनको भी सस्ता पड़ना चाहिए, तभी वो आपसे खरीदेंगे। और चौथा जो तरीका होता है वो होता है आयात निर्यात का, मतलब इंपोर्ट एक्सपोर्ट का। आप बाहरी देशों में भी सेल कर सकते हैं, इसकी मैं कंप्लीट आगे जानकारी दे दूंगा। और पांचवा जो तरीका होता है वो होता है तेल। देखिए, जैसे माउथ फ्रेशनर होता है वैसे ही काफ़ी तेल भी होते हैं जो saunf से बनते हैं, आयुर्वेदिक दवाई वगैरह भी saunf से बनती है, तो आप तेल निकालने का भी काम शुरू कर सकते हैं। अगर बात करें कस्टमर बेस की तो इसका बहुत बड़ा लंबा चौड़ा कस्टमर बेस होता है, हर घर में ये प्रोडक्ट यूज होता है। इसी के साथ जो कंज्यूमर बेस है वो बहुत बड़ा होने की वजह से आपका ये बिज़नेस बहुत जल्दी सक्सेस हो सकता है। अब बात कर लेते हैं सस्ते से सस्ता आप कहाँ से खरीद सकते हैं। सस्ते के लिए देखिए, जहाँ पे खेती ज़्यादा होती है वहाँ से सस्ता खरीद सकते हैं। खेती इसकी सबसे ज़्यादा होती है गुजरात, मध्य प्रदेश, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, पंजाब तथा हरियाणा, ये वो राज्य हैं जहाँ पे इसकी खेती बहुत अच्छी क्वांटिटी में होती है। अगर आपके पास इनमें से कौन सा राज्य पास में पड़ता है वहां से खरीदने की ट्राई कीजिएगा, ताकि आपका जो ट्रांसपोर्टेशन का कॉस्ट है वो आपको बच जाए और सस्ती मात्रा में या सस्ती ट्रांसपोर्टेशन चार्ज में आपको माल मिल सके। ऐसा नहीं कि आप हैं तमिलनाडु से और केवल और केवल saunf खरीदने के लिए करना राजस्थान से माल मंगवा रहे हैं या राजस्थान आ रहे हैं तो आपको वो कॉस्टली पड़ जाएगा। अब बात कर लेते हैं क्या-क्या यह बिज़नेस शुरू करने से पहले आपको ध्यान रखना चाहिए। सबसे पहले ध्यान रखना चाहिए इसकी रेट का। इसकी रेट कंप्लीटली डिपेंड करती है इसकी वैरायटी पे, दाना कैसा है, सीलन तो नहीं है। अगर इसमें सीलन हो जाती है या पानी वगैरह लग जाता है तो वो प्रोडक्ट बहुत अच्छी कमाई आपको करके नहीं देता है और मेरा मानना ये होगा उस प्रोडक्ट को खरीदने की भी चेष्टा कम करें। इसी के साथ जो दूसरा है वो होता है मार्केटिंग करना। देखिए काफ़ी लोग बिज़नेस तो स्टार्ट कर रहे हैं wholesale वगैरह का, क्योंकि अभी सीजन है और जो रिटेल है, किराने वगैरह की दुकान काफ़ी खुल रही है, उसमें बेनिफिट है, लेकिन आपको आपके प्रोडक्ट की ब्रांड बनानी पड़ेगी, उसकी मार्केटिंग करनी पड़ेगी, होलसेलर के पास जाना पड़ेगा, रिटेलर के पास जाना पड़ेगा, बताना पड़ेगा कि आपके ये पास प्रोडक्ट है। क्योंकि अगर आप दुकान नहीं कर रहे हैं इस बिज़नेस में तो आपकी पहुंच मार्केट में होनी ज़रूरी हो, होती है और लोगों को पता होना चाहिए। तीसरा जो मेन पॉइंट है वो होता है सीजन के समय खरीदे। इसकी देखिए सीजन वैसे तो अलग-अलग जगह अलग-अलग होती है, मोस्टली जो होता है फरवरी से लेके मार्च के अंदर इसकी खेती की जाती है, तो उस हिसाब से आप खरीदिएगा ताकि जैसे ही किसान आ, कोई भी मार्केट में प्रोडक्ट लाता है तुरंत खेती के बाद, तो वो प्रोडक्ट है वो बहुत क्वांटिटी में आता है मार्केट में, इसी वजह से वो सस्ता आपको मिल सकता है। अब बात कर लेते हैं इन्वेस्टमेंट की। देखिए इसमें इन्वेस्टमेंट है वो आप बीस हज़ार से शुरू करके दो लाख, पाँच लाख, दस लाख कितना भी लगा सकते हो। बीस लाख बीस हज़ार में शुरू करना चाहते हो तो छोटी पैकिंग का बिज़नेस बहुत बेस्ट है। छोटी-छोटी आपको प्लास्टिक की थैलियाँ खरीदनी होगी या कोई भी थैली खरीदनी होगी। इसी के साथ आपको क्या है कि एक पैकिंग की मशीन खरीदनी होगी और थोड़ा प्रोडक्ट खरीदना होगा, वो आप सेल कर सकते हैं। बड़े में जाना चाहे तो एक्सपोर्ट इंपोर्ट का कर सकते हैं, wholesale का कर सकते हैं, तेल वगैरह की मिल भी आप लगा सकते हैं। अब बात कर लेते हैं प्रॉफिट मार्जिन की। तो इस बिज़नेस में जो प्रॉफिट मार्जिन है वो कंप्लीटली डिपेंड करता है आपकी परचेज पे, आपकी खरीदारी पे। सामान्यतः 10 से 30-40% तक होलसेलर कमाते हैं। हाँ, कुछ केस में 15 भी परसेंट कमाते हैं, 5% भी, बट मोस्टली जो है 10% से ऊपर का बिज़नेस wholesale में हो जाता है। तो दोस्तों आज का वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और अगला वीडियो किस टॉपिक पे चाहते हैं या अपने वीडियो में आपको क्या-क्या सुधार चाहिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि सुबह सात बजे लेटेस्ट बिज़नेस आईडिया पर डेली एक वीडियो पोस्ट होता है। धन्यवाद।